नमस्कार साथियों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, मध्य प्रदेश विधायकों की पेंशन 35 से साठ हजार करने को विधानसभा अध्यक्ष ने जायज ठहराया है। उनकी मांग को मानने के लिए मुख्यमंत्री से बात करेंगे। इसकी भनक लगते ही मध्य प्रदेश के कर्मचारी संगठन भड़क गए हैं। उन्होंने कहा कि अब आंदोलन होगा, या तो कर्मचारियों को और विधायकों को समान पेंशन दी जाए या फिर उनकी भी बंद की जाए, यानी उनको भी एनपीएस के दायरे में लाया जाए। तो आइए विस्तार जानते हैं, इस पर अपने विचार जरूर लिखें। मध्य प्रदेश में विधायकों की पेंशन चालीस हजार रुपये मासिक से बढ़ाकर साठ हजार रुपये करने की मांग विधानसभा अध्यक्ष द्वारा जायज ठहराने पर प्रदेश के कर्मचारी संगठनों ने तीखे स्वर में विरोध किया है। उन्होंने दो टूक कहा है कि यदि अगर ऐसा होता तो प्रदेश भर में आंदोलन भड़क जाएगा। इसके विरोध में विधानसभा चुनाव के दौरान मतदान महादान अभियान भी चलाया जाएगा। दरअसल विधानसभा में पूर्व विधायकों के स्नेह सम्मेलन मिलन सम्मेलन में पूर्व विधायकों ने अपनी पेंशन पैंतीस हजार रुपये से बढ़ाकर के साठ हजार रुपये प्रति माह करने की मांग रखी। विधायकों का कहना था कि महंगाई के इस दौर में इतनी कम पेंशन में उन्हें गुजारा करना मुश्किल हो जाता है। विधानसभा अध्यक्ष ने पूर्व विधायकों की इस मांग को जायज ठहराते हुए साठ हजार रुपये प्रति माह पेंशन दिलाए जाने के लिए आश्वासन दिया। उन्होंने कहा है कि इस संबंध में वे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से बात करेंगे और इसकी जानकारी लगते ही कर्मचारी संगठनों ने कहा है कि कर्मचारियों के लिए न्यू पेंशन स्कीम लागू की गई है, विधायकों और सांसदों को भी एनपीएस ही मिलनी चाहिए। सरकार का रवैया कर्मचारी विरोधी बना हुआ है, जिसके चलते बिना सुप्रीम कोर्ट की रोक लगे पदोन्नति ठप पड़ी हुई है और अब विधायकों की पेंशन बढ़ती है तो कर्मचारियों को भी ओपीएस दी जानी चाहिए। जितेंद्र सिंह है अध्यक्ष संयुक्त कर्मचारी अधिकारी मोर्चा। कर्मचारी के लिए एनपीएस और विधायकों को ओल्ड पेंशन स्कीम नहीं चलेगी। सरकार या तो कर्मचारियों को भी ओपीएस दे या फिर विधायक सांसदों को भी एनपीएस के दायरे में लाया जाए। मोहन प्रसाद द्विवेदी अध्यक्ष लिपिक वर्गीय शासकीय कर्मचारी संघ ने। और ओल्ड पेंशन स्कीम की मांग सब कर रहे हैं, लेकिन सुनवाई नहीं हो रही है। वहीं विधायकों की पेंशन बढ़ाने का मसौदा है जिसका हम विरोध करते हैं और इसलिए सभी के लिए एक समान पेंशन की मांग करते हैं। देवेंद्र कुमार यादव हैं अध्यक्ष राजपत्रित अधिकारी संघ।